What's up? So Monopoly Moves के सारे गाने एक तरफ एंड किंग एंड बेला का तेरे होके एक तरफ। डैम, इतने सालों से जो हम लोग सारी अपनी गणित लगा रहे थे कि भाई इस गाने में उसको शॉट दिया, इस गाने में किंग ने बेला को बोला, बेला ने किंग को, ये सारी चीजें अब बंद हो गई हैं। दोनों का साथ में गाना आ गया है और ये इस गाने को और भी स्पेशल बनाता है क्योंकि अगर तुम पुराने फैन हो दो हज़ार अठारह अठारह है ना के टाइम से, तो तुम्हें पता है कि दोनों के बीच में कितनी कॉन्ट्रोवर्सी और ये ये बेटर वो बेटर चल रहा था। तो बाकी सारी बातें बाद में, लेसी तेरे होके में क्या है तो बेटा हेडफोन जरा प्रकट हो जाओ। Oh yes, so three two one, here we go. प्यारा रोमांटिक गाना है क्या? Acoustic guitar and all.
इतने किस्सों कहानी में आ ही गए, असलियत में नजर तो मिलाओ जरा।
पहली लाइन सुन के तुम्हें समझ आ रहा है कि किंग का जो मेलोडियस वाला जोन है, जिसमें मुझे ऐसा लगता है किंग का जो सबसे स्ट्रांग जोन है वो यही वाला है, है ना, मेलोडी जिसमें वो आता है, थोड़े कशिश टाइप के गाने है ना, थोड़े रोमांटिक, दिल टूटे भी है, रोमांटिक है, वाइब टाइप के सॉन्ग बनाता है, उसमें किंग वो किंग का बेस्ट है और ये गाना वही वाइब है।
असलियत में नजर तो मिलाओ जरा। हमने भी देखे हैं माना चेहरे कहीं, तेरे जैसा ना देखा है एक भी यहाँ,
या तुझे पता है मेरा नाम क्या है, जो तू ना मिली तो जीने का मुकाम क्या है।
Yeah. Yeah.
Damn बता क्या छू के तुझे जान जाए।
Damn bro, मैं सही बताऊं, मुझे सुन के इतना बढ़िया अच्छा लग रहा है कि अभी किंग की आवाज आ रही थी है ना, हुक किंग ने गाया और तुरंत जो था बेला का वर्स शुरू हो गया। मतलब समझ, it's like a dream come true. जो भी डी एच एच के हैं है ना, लाइक जिनको दोनों आर्टिस्ट पसंद है उनके लिए तो, मेरे लिए तो है भाई ड्रीम कम ट्रू। मतलब फक ब्रो, और दोनों की आवाज कॉम्प्लीमेंट भी कितनी अच्छा कर रही है एक दूसरे को।
ना देखा है एक भी यहाँ।
या तुझे पता है मेरा नाम क्या है, जो तू ना मिली तो जीने का मुकाम क्या है।
पता मेरा नाम क्या है?
डैम बता क्या छू के तुझे जान जाए, या फिर तेरे पीछे सच में मेरी जान जाए।
हम्म
हम तब भी तेरे थे, हम आज भी तेरे हैं। क्या तुझे ढूंढने को दुनिया पलट डालूं मैं, मेरा सोया हुआ जानवर जगा दूं मैं।
डैम ब्रो, मतलब I am realising one thing कि बेला हर टाइप के गाने बनाता है, लेकिन ये वाली जो वाइब है है ना, ये बेला कितनी बढ़िया से निभाता है और ये इस वाइब के ज्यादा गाने बनाता नहीं है। तो I am really happy कि ये वाइब चूज करी दोनों ने, क्योंकि दोनों जब इस वाइब के गाने लिखते हैं तो फोड़ते हैं और अभी वही साउंड कर रहा है।
मुझे डर है तेरे प्यार का मारा कहीं इतिहास ना बना दूं मैं।
जब भी हम तेरे ही थे,
बहुत प्यारा, बहुत प्यारा।
अभी भी हम तेरे ही हैं। तूफान में चीज बनाई थी, सोचा था तुमको सुनाएंगे।
Yeah
तूफान में धुन भी टूट गई, ना जाने पन्ने कहाँ उड़ गए, हम मर गए तेरे होके।
yeah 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 मुझे नहीं पता अभी लोग एल्बम के किस गाने के बारे में कितनी बात कर रहे हैं, लेकिन ये गाना बहुत ज़्यादा प्यारा साउंड कर रहा है। लाइक like, अभी तक मैंने जितने गाने सुने हैं, जितने मोनोपोली मूव्स के सुने हैं, मेरे को I think ये गाना सबसे ज़्यादा हिट कर रहा है। मैं और सुनूंगा फिर से तो मुझे रियलाइज होगा व्हाट की क्या है क्या नहीं है, लेकिन ये गाना फॉर श्योर अभी तक तो भाई बहुत प्यारा।
हम मर गए तेरे होके, हम मर गए तेरे होके, हम मर गए तेरे होके, बस मर गए
भाई ये गाना फटने वाला गाना है, मुझसे लिख के ले लो। अगर ये गाना बॉलीवुड में होता तो सोचो अभी तक ये गाना कहाँ होता, सोच के देखो।
तेरे होके। इतने किस्सों कहानी में आ ही गए, असलियत में नजर तो मिलाओ जरा। हमने भी देखे हैं माना चेहरे कहीं, तेरे जैसा ना देखा है कभी यहाँ।
मैंने तेरे जैसी आज तक क्यों देखी
डैम ब्रो, मतलब बार बार बेला का वर्स आ रहा है, मतलब बीच बीच में जो है। सो अभी तक जो गाना जा रहा है उसमें यह है कि बेला जो है वो रैप वाला का पार्ट जो है उसको कंट्रोल कर रहा है एंड king जो है वो पूरे गाने के मेलोडी वाला पार्ट कंट्रोल कर रहा है। बहुत बढ़िया, दोनों के रोल डिवाइड कर रखे हैं। अभी नहीं पता आगे कैसा गाना जाना है, I am sure king का वर्स आना होगा कोई लंबा चौड़ा सा, लेकिन मुझे बहुत अच्छा लगा कि दोनों लोग एक दूसरे को क्लैश नहीं करेंगे, एक मेलोडी देख रहा है एक रैप देख रहा है।
नहीं कभी, मेरे प्यार में है।
तेरे कहीं तेरे जैसा ना देखा है कभी यहाँ।
मैंने तेरे जैसी आज तक क्यों देखी नहीं कभी, मेरे प्यार में है देर पर अंधेर नहीं कभी। आया सामने तो नजरें क्यों
भाई दोनों की आवाज सच में बहुत अच्छी लग रही है साथ में, एंड I really wish कि ये लोग और गाने बनाएं एक दूसरे के साथ ब्रो, है ना। लाइक समझ रहे हो क्या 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 लेवल का गाना निकल के आया है भाई।
आज तक क्यों देखी नहीं कभी, मेरे प्यार में है देर पर अंधेर नहीं कभी। आया सामने तो नजरें क्यों तू फेरती रही, दुनिया जान लेती रही और तुम हंसती रही।
हम्म
इंतजार तेरी आंखों का खत्म हो गया, तूने हाथ छोड़ा और मैं बेशर्म हो गया।
yeah.
तेरे साथ दिखता था तो मैं इंसान लगता था, तेरे साथ सांसें लेना भी इनाम लगता था। मैं मशहूर हो जाऊं तो तुझे भूल ना जाऊं, तेरे बारे में मैं बुरी बातें सुन ना पाऊं।
हम्म हम्म बहुत प्यारा वर्स, बहुत प्यारा वर्स। फाइनली मुझे अच्छा लग रहा है कि लड़की से लड़ाई झगड़े की बातें कम हो रही हैं, है ना। और यहाँ पे इस मोर लाइक कि उसको उसकी इंपॉर्टेंस दिखाते हुए अपने दिल का हाल बता रहा है, है ना। मुझे मुझे अच्छा लग रहा है, लाइक रिस्पेक्ट देते हुए बंदी से अपना लव का इजहार हो रहा है ना। लाइक ठीक है, है ना, लाइक अलग अलग तरीके होते हैं। I know there is a hard way of saying things, है ना। कभी कभी अच्छा भी लगता है कि हाँ गुस्सा है, बट इस गाने की जो वाइब है ना, इस गाने की वाइब इतनी प्यारी बनी। एक तो हुक इतना बढ़िया साउंड कर रहा है। लाइक कल जो मैंने king का गाना सुना था फक जो जो first part of the song था है ना, स्टैन वाला, उसका हुक मुझे नहीं मजा आया, but this one fuck bro, like this is my expectation from King, समझ रहे हो भाई। मैं king से इससे कम है ना लेवल मैं एक्सपेक्ट नहीं करता, कम ज़्यादा कुछ नहीं होता, लेकिन मेरे मन में एक इमेज है कि भाई king आएगा तो ऐसी मेलोडी ऐसे लिरिक्स लाएगा कि वो फिर पार्टी की आ, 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 जान बनेंगे अगर इस टाइप की वाइब होएगी तो। या bro, too good too good,
मैं मशहूर बात दिखता था तो मैं इंसान लगता था, तेरे साथ सांसें लेना भी इनाम लगता था।
नाम हो गया।
मैं मशहूर हो जाऊं तो तुझे भूल ना जाऊं, तेरे बारे में मैं बुरी बातें सुन ना पाऊं। तू भी सामने और खुदा मेरे सामने हो, तेरी कसम दोनों में से एक को मैं चुन ना पाऊं। तुझे
उफ उफ, इस लेवल पे रख दिया तुमको, बढ़िया मजा आ रहा है bro, like hundred hundred ten out of ten भाई,
तू भी सामने और खुदा मेरे सामने हो, तेरी कसम दोनों में से एक को मैं चुन ना पाऊं। तुझे जाना है तो अभी चली जा, प्यार करने का एक ऐसा नया तरीका, तेरे बिना रखा जाता नहीं हिसाब समय का। ये बंदा सांसें छोड़ के भी तेरा रहेगा, मैं कदे तेनू याद नहीं करना वे, दोबारा तेरा नाम नहीं लेना वे। ये दिन मेरे काश नहीं हो गए हैं, कहंदी आज आजाद सी हो गई मैं, तुझे पता है मेरा नाम।
मैं चला जब सीधी सी राहों पे, तुझे दिख
बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। कोई ईगो क्लैश नहीं हो रहा है यहाँ पे दोनों आर्टिस्टों का, जो जो काम एक दूसरे को दे दिया है फिर उसमें कोई इंटरफेरेंस नहीं हुई है ना। लाइक king ने वो मेलोडी वाला जो रोल संभाल रखा है वो बिल्कुल एंटर नहीं कर रहा उधर उधर रैप वाला पार्ट जो बेला का है, बहुत बढ़िया। इसको कहते हैं एक परफेक्ट काइंड ऑफ गाना बनाना, अपने अपने जोन्स साथ में मिला के, बहुत बढ़िया भाई।
जाने कहाँ मुड़ गए, जब पता लगा एक छलावा था, तब तक मंजिल का पता भूल गए।
ये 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 है
हम मर गए तेरे होके, हम मर गए तेरे होके,
बहुत प्यारा यार, तेरे होके। ठीक है, ये वो बात होती है जो कहते हैं ना कि अगर जिन आर्टिस्टों के बीच में थोड़ा सा लड़ाई झगड़ा पंगा चलता रहता है, अगर वो लड़ाई झगड़ा हटा के कोलैब करें ना, तो जिस लेवल के गाने बनेंगे और जो क्राउड आएगी है ना, वो तो अनइमेजिनेबल है। मतलब आप इमेजिन करो अगर एमसी स्टैन और एमीवे एक गाने में आ जाए तो क्या होगा ब्रो, क्या होगा, लाइक अनइमेजिनेबल। तो वही एग्जाम्पल यहाँ पे हो रहा है जब बेला और king साथ में। I am just so happy with this song man, I am just so fucking happy. Like कल मैं थोड़ा सा दुखी हुआ था है ना, मुझे वो चीज़ नहीं मिली जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा था। यहाँ पे जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा था उससे मुझे बहुत ज़्यादा मिला। I am just so satisfied as a listener भाई।
हम मर गए तेरे होके, हम मर गए तेरे होके। इतने किस्सों कहानी में आ ही गए, असलियत में नजर तो मिला दो जरा। हमने भी देखे हैं माना चेहरे कहीं, तेरे जैसा ना देखा है एक भी यहाँ।
बहुत प्यारा भाई, बहुत प्यारा गाना, लाइक सीरियसली मैन, है ना। लाइक एक बार जरा देखें इसकी बीट किसने दी है भाई, है ना, प्रोड्यूस बाय युकाटो भाई, है ना, उकाटो भाई। king ने बताया था गाने तब भी मैं भूल गया, उकाटो ही था I think, है ना। लाइक बहुत प्यारी बीट, बहुत अच्छी म्यूजिक है ना, बहुत अच्छे गाने, बहुत अच्छा गाना बना। मतलब मेरे मन में एक चीज आ रही थी कि लाइक कितने सारे बेला के ऐसे कोलैब हुए हैं with different rappers, not talking about the Monopoly Moves के कोलैब, इससे पहले कुछ ऐसे कोलैब्स हुए हैं जहाँ पे दोनों आर्टिस्ट अच्छे हैं, है ना, लेकिन जो फाइनल आउटपुट निकल के आया उसमें मुझे उतना मजा नहीं आया, ठीक है, like but this one is like ten भाई, दस में दस, दस में कुछ नहीं बचा, कुछ नहीं बचा। लाइक मैं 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 बेला से प्यारे जब वो बंदी से अपने दिल के हाल बोलता है तो वाले रैप में थोड़ा सा वो बेला स्टाइल है ना, है लाइक मजा आता है सुनने में। एंड king जब मेलोडियसली है ना थोड़ा टिप्सी होके वो वाली वाइब के जब गाने बनाता है, रोमांटिक टिप्सी मेलोडियस गाने, तो वो अलग ही जाता है। And kill it kill it kill it, W W collab, W collab. I am so happy कि दोनों की जनता ही बड़ी सेटिस्फाई होगी, king और बेला की। भाई इत, अब जब गाना मिला इतने सालों की बगर के बाद, तो जो मिला फिर वो प्लेलिस्ट वर्दी गाना मिला एंड लाइक बोस्ट करने वाला गाना मिला कि हमारे आर्टिस्टों ने मिलकर बनाया। तुम लोगों का गाना कैसा लगा, कैसा नहीं लगा, कमेंट्स बताओ। और मेन चीज़ ये बताओ कि इसके बाद अगला गाना कौन सा फ्रॉम एम एम कवर करूँ, है ना। इतने सारे गाने आ गए, मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ, मुझे नहीं समझ आ रहा क्या करो करना चाहिए, तो बताइए क्या कवर करें। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो, कितनी बार बोलूं, <laughs> फॉलो करो, देखो वहां पे हम लोग मचा रहे हैं, ठीक है। आईडी का नाम है at the rate of you know, bye, peace.